बारती वंडे और T20 टीम से बाहर चल रहे टीम इंडिया के स्टार स्पिनर आर अश्विन ने पहली बार टीम से बाहर होने पर बयान दिया है अश्विन ने कहा कि आराम दिया जाना या फिर टीम में खिलाना टीम मैंनेजमेंट के हाथ में है अश्विन ने कहा एक खिलाड़ी के तोर पर आराम दिया जाना या फिर खिलाए जाने पर मेरा कोई रोल नहीं है ये सब मेरे हाथ में नहीं है टीम मैनेजमेंट रोचेन करता हूं को जो ठीक लगा उन्होंने किया और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि टीम में वापस आऊ जहां तक मेरा मानना है कि मुझे लगता है कि आने वाला हर दिन पहले से अच्छा होगा मैं हर दिन अपने खेल में सुधार ला रहा हूँ और पहले से और अच्छा होने की कोशिश कर रहा हूँ अश्विन ने आगे कहा अगर मुझे टीम में खेलने का मौका मिलता है तो अपना बेस्ट देना चाहूँगा अश्विन ने इस बात का भी खुलासा किया कि वो शिलंका के स्पिन गैंद बाज रंगना हिरात को अपना रोल मॉडल मानते हैं अश्वी ने कहा कि रंगना हिरात मेरे रोल मॉडल हैं, मुझे लगता कि वो शानदार गैन बाज हैं और हर दिन खुद को साबित करते हैं और नए किर्थिमान हासिल करते हैं बढ़ती उम्र किसी भी क्रिकेटर के लिए आसान नहीं होती, लेकिन हिरात उम्र के साथ साथ और ज़्यादा खतरनाक होते जा रहे हैं अश्वीन टेस्ट में तो टीम इंडिया का लगातार हिस्सा हैं लेकिन वंडे और टीट्वेंटी टीम से बाहर चल रहे हैं अश्वी ने भारत के लिए अपना आखरी वंडे मैच 30 जून 2017 को वेस्टिज के खिलाब और आखरी टीट्वेंटी मैच 9 जुलाई 2017 को वेस्टिज के ही खिलाब केला था प्ले मीजर रिपोर्ट